HFF Adda में आपका स्वागत है। मेरा नाम है आकाश साक्षी। एक बड़ी खबर आई है, पूरी डिटेल्स के लिए जुड़ते हैं जानकार के साथ। जी हां, बताएं।
जी बिल्कुल आकाश, खबर है अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप को लेकर, जो कि कोरोना वायरस संक्रमित पाए गए हैं। उनके साथ उनकी पत्नी melania trump भी कोरोना वायरस से संक्रमित हो गई हैं और अभी दोनों ही क्वारंटीन में रहेंगे अगले चौदह दिनों तक। व्हाइट हाउस में ही ये क्वारंटीन में रहेंगे। इससे पहले खुद डोनाल्ड ट्रंप ने ही इसकी जानकारी दी है आकाश कि उन्हें Corona हो गया है। को Corona हुआ कैसे ये तो पता नहीं, लेकिन ट्रंप के जो निजी सलाहकार हैं जिनका नाम है होप हिक्स, उनको शुक्रवार को ही उनको Corona हो गया था, जिसके बाद में ट्रंप ने और उनकी पत्नी ने Corona टेस्ट करवाए थे, जो कि अब रिजल्ट जो है जिसके पॉजिटिव आए हैं। अब आकाश, क्वारंटीन के दौरान अगले एक हफ्ते के बाद ये लोग फिर से अपना Corona टेस्ट जो है वो करवाएंगे। वैसे ध्यान देने वाली बात आकाश इसमें यह कि डोनाल्ड ट्रंप की जो सरकार रही है अमेरिका में, वो शुरू से ही कोरोना वायरस को हैंडल करने के लिए अमेरिकन के ही नहीं बल्कि कई लोगों के निशाने पर रही और हमेशा से खुद डोनाल्ड ट्रंप भी इस बात की वकालत करते रहे कि मास्क जो है वो शायद उतना ज़रूरी नहीं है और वो खुद भी मास्क को नहीं लगाते थे। हालांकि जिसके बाद उनकी काफ़ी इसको लेकर उनका क्रिटिसिज्म भी हुआ और इस क्रिटिसिज्म के बाद ही उन्होंने फिर आखिरकार मास्क जो है कई जगह लगाए हुए वो नजर भी आए। दिलचस्प ये है कि अब अमेरिका में ठीक एक महीने के बाद यानी कि तीन नवंबर को इलेक्शन है। इलेक्शन की जो डिबेट होती है, प्रेसिडेंशियल डिबेट जिसको बोलते हैं, बिडेन के साथ में उनकी चल रही है। इतने नहीं उन्होंने बिडेन का मास्क पहनने के लिए मजाक तक उड़ाया था, जिस पर बिडेन ने अमेरिकी राष्ट्रपति पर पलटवार भी किया था। हालांकि इस डिबेट के दौरान उन्होंने भारत पर भी निशाना साधा था, ये जानना भी जरूरी होता है। हम हमेशा वो अच्छी बातें करते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी जो है उनके फ्रेंड हैं और भारत के लिए हमेशा अपने चुनावी स्टंट के तौर पर भारत के लिए अच्छी बातें कहते रहते हैं, लेकिन प्रेसिडेंशियल डिबेट में उन्होंने दो मौके पर भारत का जिक्र की जिक्र भी किया था और जिक्र में उन्होंने भारत का जो जिक्र किया वो नेगेटिव एस्पेक्ट में किया। एक तो उन्होंने कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को लेकर चीन और रशिया का जिक्र किया और साथ में उन्होंने भारत का भी नाम लिया कि इन देशों में Corona मामले कितने हैं आपको पता नहीं, लेकिन अमेरिका में कितने वो पता है क्योंकि हम उनको पब्लिक करते हैं, उनको बताते हैं। यानी कि भारत को उन्होंने टारगेट किया, साथ ही उन्होंने पॉल्यूशन के लिए भी भारत को जिम्मेदार बताया अपनी इस डिबेट में चीन और रशिया के साथ रखते हुए। तो जो नेचुरली उनके मुंह से इस डिबेट में निकला, भारत के प्रति उनका रवैया क्या है ये आपको मैंने बताया। हालांकि आकाश, व्हाइट हाउस के जो डॉक्टर का नाम है शॉन कॉनली, उन्होंने स्टेटमेंट जरूर जारी किया है ट्रंप के ऊपर। उन्होंने कहा है कि उन्होंने रेस्ट के लिए बोल दिया, लेकिन अब आगे उम्मीद करते हैं कि ट्रंप की जो जो ड्यूटीज हैं वो प्रभावित नहीं होंगी, लेकिन यूएस के मार्केट पर भी इसका असर साफ तौर पर दिखने लगा है। जी आकाश,
इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हमारे channel the HFF Adda को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, फॉलो करें। इस वीडियो को यहां तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्कार।